Amresh11 tech channel में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं फिर एक नया वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ एक वीडियो लेकर के आया हूं। दोस्तों अभी तक मैं AC repairing से रिलेटेड वीडियो बनाता था, लेकिन आज से कुछ हमारे दोस्तों ने कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड भी वीडियो बनाते रहिए। तो दोस्तों आज से शुरू करूंगा कि AC repairing के साथ मैं इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड भी वीडियो बनाता रहूँगा। दोस्तों हम अपने चैनल पे एक और प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ, जिसमें कि इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड जैसे कि हो गया बिजली का कनेक्शन और बोर्ड की सप्लाई, बोर्ड का कनेक्शन कैसे देते हैं, बोर्ड को कैसे बनाते हैं, ये सारे वीडियो को मैं बनाने वाला हूँ और उस प्लेलिस्ट में मैं डालता रहूँगा। तो दोस्तों आज मैं पहला वीडियो बनाऊँगा series testing board का कनेक्शन आज मैं करके बताऊँगा और उसे हम जानेंगे कि सीरीज बोर्ड हम कैसे इस्तेमाल करते हैं और क्यों यूज करते हैं। दोस्तों मैं थोड़ा बताना चाहूँगा आप लोगों को, सीरीज बोर्ड का इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं कि किसी भी 0 वाट के बल्ब को अगर हम चेक करना हो, जैसे मैं 0 वाट को सपोज that मैं 0 वाट का बल्ब मैं एग्जांपल लेता हूँ, 0 वाट के बल्ब को आप 220 वोल्ट पे सप्लाई देकर आप उसे नहीं जला सकते, क्योंकि वो तुरंत बल्ब फट जाएगा। 0 वाट का बल्ब 220 पे नहीं चला सकते, लेकिन 220 वोल्ट पर हम सीरीज बल्ब के माध्यम से, सीरीज के कनेक्शन के माध्यम से हम 0 वाट बल्ब को हम बहुत ही आसानी से जला सकते हैं। यही होता है कि दोस्तों कि हमें चेक करना हो अगर किसी भी कंप्रेसर मोटर को या फिर फैन मोटर को या फिर सेलिंग फैन को, जी कोई भी मोटर, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक हो, उसे हमें चेक करना हो तो बहुत ही आसानी से हम उसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि सीरीज बोर्ड का कनेक्शन कैसे करते हैं। और दोस्तों अगर आप विंडो AC की CSR circuit की कंप्लीट वायरिंग देखना चाहते हैं तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप देख रहे हैं वहाँ पे फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करके आप CSR circuit की कंप्लीट वायरिंग देख सकते हैं। और दोस्तों CSR circuit और PSC circuit में क्या डिफरेंस होता है, कैसे हम पता करते हैं कि CSR circuit है या हमारा PSC circuit है, वो उस वीडियो को देखने के लिए आई बटन में अभी फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं। और दोस्तों मैं फिर बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
तो दोस्तों ये रहा हमारा बोर्ड। हम समय को बेकार नहीं करते हैं और जल्दी जल्दी हम आपको बताते हैं। दोस्तों देखिए, सर्किट में उतने अच्छे से आपको समझ में नहीं आएगा जितने अच्छे से आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। सर्किट आपको समझना है, किसी भी सर्किट को आपको अगर अच्छे से समझना है तो आप पेपर में ही समझें, डायग्राम में ही समझें, डायग्राम में सबसे ज़्यादा समझ में आता है। तो दोस्तों इसको हम शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारा बल्ब है, बल्ब मैं बाहर दे दिया हूँ ताकि यहाँ पे आपको समझ में आ जाए अच्छे से। ये इस बल्ब को आप बोर्ड में ही लगाएंगे, लेकिन मैं बल्ब को बाहर दे दिया हूँ। बस इसको देखते हैं अभी। पहले तो ये हमारा सॉकेट है, ये हमारा एक स्विच है, एक हमारा ये बल्ब है, ये पूरा बोर्ड है। अब इसमें हमें कनेक्शन देना है। तो सबसे पहले देखिए इस पॉइंट पे आपको दिखे अच्छे से, इसलिए आपको यहाँ से शायद आप देख पा रहे हैं कि नहीं, यहाँ से आपको एक सप्लाई लाइन की दे देनी है, एक सप्लाई आपको लाइन की दे देनी है यहाँ से। अब एक पॉइंट ए हमारा series testing board का कनेक्शन है, आप देख लीजिए। अब ये सप्लाई हमें देना है, कैमरा रखने का जगह नहीं है इसलिए यहाँ से उठा करके हम यहाँ दे देंगे। मैं थोड़ा सा नीचे ऊपर बना दिया हूँ। यहाँ से सॉकेट से दूसरे पॉइंट से, पहले पॉइंट में तो एक लाइन का सप्लाई दे दिए हम, दूसरे पॉइंट से एक पॉइंट से उठा करके हम एक स्विच में दे देंगे, स्विच के नीचे वाले पॉइंट में, और एक यहाँ सॉकेट के पॉइंट से उठा करके स्विच के पॉइंट में देंगे। अब यहाँ से सॉकेट का एक पॉइंट बचता है, स्विच का दूसरा पॉइंट जो बचता है, यहाँ से उठा करके हम बल्ब के एक पॉइंट में दे देंगे। मैं एक हाथ में कैमरा पकड़ा हूँ इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है सर्किट बनाने में। अब यहाँ से एक स्विच से एक पॉइंट से उठा करके हम बल्ब में दे देंगे, और यहाँ सॉकेट से एक पॉइंट यहाँ आ रहा है स्विच में। स्विच को जब हम ऑन करेंगे तो हमारा series connection हमारा खुल जाएगा यहाँ से सीरीज, और जब ऑफ करेंगे तो हमारा series connection यहाँ से बंद हो जाएगा, इस सॉकेट में पावर नहीं आएगा। जब हम ऑन करेंगे तो यहाँ पे पावर आ जाएगा हमारा सीरीज का। अब हमारा एक पॉइंट बचता है बल्ब का, तो बल्ब के एक पॉइंट को हम फेस तो हम दे चुके हैं सॉकेट में। अब यहाँ से हम इसको डायरेक्ट बल्ब को हम न्यूट्रल दे देंगे।
यहाँ से न्यूट्रल दे देंगे। अब देखिए यहाँ से हम न्यूट्रल दे दिए, यहाँ से लाइन दे दिए। लाइन ये हमारा, ये न्यूट्रल हमारा यहाँ से लाइन जा रहा है, लाइन यहाँ से सॉकेट से होके स्विच में जा रहा है, स्विच से होके बल्ब में जा रहा है, बल्ब से वापस घूम के हमारा न्यूट्रल यहाँ पे आ रहा है। तो जब हम ऑन करेंगे और यहाँ पे दो पॉइंट में, सॉकेट के दो पॉइंट में जब किसी भी वायर को टच करेंगे तो उसके बाद तब हमारा बल्ब जलेगा। सीरीज का एक वायर लेंगे, सीरीज का वायर तो हर किसी को मालूम है, इतने डिटेल्स में मैं नहीं जाना चाहता, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इस पॉइंट में और इस पॉइंट में लगाएंगे और दो तार को टच करेंगे तो हमारा ये सीरीज बल्ब जलेगा। तो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक के तो दोस्तों किसी भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट को चेक करने के लिए दोनों सॉकेट में दोनों एक स्विच लगाएंगे और उसके बाद दोनों जो दो तार होते हैं सीरीज के, उस तार को हम टच करेंगे उसमें, तो हमारा ये बल्ब जलेगा। इस तरह से हम सीरीज का कनेक्शन देते हैं। इस तरह से हम series board बनाते हैं, टेस्टिंग series board. और दोस्तों एक और तरीका है series board बनाने का, जो कि हमारा उसमें होगा कि हमारा स्विच जब मैं ऑन करूंगा तो हमारा बल्ब जलेगा बिना सीरीज इसमें टच किए हुए। जब हम ऑन करेंगे इस स्विच को तो ये हमारा बल्ब जलेगा और ये हमारा बल्ब पैरेलल में हो जाएगा तब। और जब ऑफ करेंगे तो हमारा तब यहाँ से सॉकेट में जब हम टच करेंगे, दोनों पॉइंट को टच करेंगे तब हमारा बल्ब जलेगा। यानी जब हम ऑफ करेंगे इस स्विच को जब हम ऑफ करेंगे तो हमारा बल्ब सीरीज में चला जाएगा, सीरीज में जब टच करेंगे तो जलेगा। और जब ऑन करेंगे तो हमारा पैरेलल में चला जाएगा ये बल्ब, तब हमारा डायरेक्ट जलेगा बिना टच किए हुए। तो दोस्तों उसको हम समझते हैं, उसके लिए मैं बना लिया हूँ पहले से। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं बोर्ड बना लिया हूँ, केवल बस इसका डायग्राम बनाना है, सर्किट, इसको सर्किट लगाना है। थोड़ा सा बल्ब बिगड़ गया है हमारा बनाते वक्त। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पर इसको हम सप्लाई देंगे। पहले जो सप्लाई हम दिए थे आप देख सकते हैं ध्यान से, पहले वाला सप्लाई भी देखिए और ये नया सप्लाई ये भी देखिए। इसमें क्या करेंगे हम, सेम वही सप्लाई रहेगी, बस थोड़ा सा डिफरेंस करेंगे। यहाँ से हम इसको एक दे देंगे लाइन, इसको हम लाइन दे देंगे यहाँ से। और दूसरा पॉइंट जैसे जैसे उसमें हम बनाए थे वैसे ही इसमें भी बनाएंगे। दूसरा पॉइंट यहाँ से उठा करके यहाँ पे स्विच में हम टच करेंगे, दोनों पॉइंट को मिलाएंगे और यहीं से उठा करके यहीं से उठा करके हम एक कनेक्शन, अब ध्यान से देखिए, अब देखिए यहीं से थोड़ा सा डिफरेंस हो रहा है। अभी यहाँ इसी पॉइंट से, ये जो दूसरा पॉइंट है, यहाँ से बल्ब से एक निकालेंगे, बल्ब से एक निकालेंगे और यहाँ पे ले जा कर के मिला देंगे। ये यहाँ से बल्ब के लिए निकालेंगे और ये दूसरे पॉइंट से हम दे देंगे, यहाँ पर घुमा करके यहाँ से यहाँ पे दे देंगे, इसको यहाँ पे दे देंगे। और उसके बाद हमारा क्या बचता है, एक बल्ब में न्यूट्रल सप्लाई एक बचता है। तो इसको हम थोड़ा एक हाथ से कैमरा पकड़ने में दिक्कत हो रहा है, यहाँ से हम एक न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। ये हमारा हो गया न्यूट्रल सप्लाई। एक हाथ से कैमरा पकड़ा हूँ, एक हाथ से पेन चला रहा हूँ, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है। ये हमारा हो गया एक न्यूट्रल सप्लाई डायरेक्ट बल्ब में, और एक लाइन सप्लाई यहाँ से सर्किट में होके जा रहा है, स्विच में होके। अब देखिए यहाँ से बस थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा चेंजेस किया हूँ मैं। अब इस चेंजेस करने से अब देखिए एक इंडिकेटर हमारा रह गया है। इंडिकेटर को सिंपल है, एक न्यूट्रल देना है, एक फेस देना है। तो हमें फेस कहीं से भी उठा करके दे देंगे, एक यहाँ से एक फेस दे देंगे उठा करके, यहाँ से एक ये फेस दे देंगे और एक न्यूट्रल चाहिए इसको, तो हम न्यूट्रल यहाँ से उठा लेते हैं। एक न्यूट्रल एक फेस देना कहीं से भी आप दे सकते हैं, यहाँ से फेस और न्यूट्रल जहाँ पे मिलता हो आपको दे सकते हैं। बस एक हमारा इंडिकेटर भी चालू हो गया। बस दोस्तों, अगर ये आपको डायग्राम आपको चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे जा कर के वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। अगर आपको ये उन दोस्तों के लिए है जिन दोस्तों को नहीं पता है कि कैसे बनाते हैं series board, कैसे बनाते हैं series board का कनेक्शन कैसे करते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। अगर आपको ये वीडियो, ये इमेज अगर आपको चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे जा कर के वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम है www.instagram.com/amresh11tech। आप वहाँ पर जा कर के आप हमारे इस इमेज को कॉपी कर सकते हैं, दोनों इमेज को। अगर जिन्हें नहीं आता है बनाना, इस इमेज को कॉपी करें और देख करके यही सेम यही प्रोसेस अपना करके आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं series board.
तो दोस्तों देखा आपने कितना आसान है series testing board बनाना। तो दोस्तों ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें। और दोस्तों मैं फिर बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों आज हमने सीखा series board को बनाना, कि series testing board को कैसे बनाते हैं। अब आगे की वीडियो में हम जानेंगे कि पैरेलल कनेक्शन कैसे करते हैं, पैरेलल बोर्ड कैसे बनाते हैं, स्विच कैसे लगाते हैं और सॉकेट कैसे लगाते हैं। तरह तरह के कई प्रकार के बोर्ड हम बनाना सीखेंगे और उसको फैन की सप्लाई और बल्ब की सप्लाई, जो जो सप्लाई देना हो, जैसे 3 स्विच, 4 सॉकेट, जितना आप लगाना चाहें, 2 इंडिकेटर, जो भी लगाना चाहें हम उसे लगाकर उसे सीखेंगे, उसे बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं।